हेलो दोस्तों, आज हम जानेंगे कि कल हमें अदानी इंटरप्राइजेज, glenmark, bpcl, havells और aartiind इसमें किस तरीके का ट्रेड करना है और उसके पीछे का लॉजिक क्या है। तो उसमें से जो सबसे पहला स्टॉक है वह है अदानी इंटरप्राइजेज। इसमें वन आवर के चार्ट पर यहाँ पर बना हुआ है shooting star pattern. Shooting star pattern जो अप ट्रेंड को डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट करता है। अगर हम मैकडी और आरएसआई से भी कंफर्मेशन लेना चाहें तो आप देखोगे कि दोनों में नेगेटिव डाइवर्जेंस है। मैकडी में भी नेगेटिव डाइवर्जेंस है और आरएसआई में भी नेगेटिव डाइवर्जेंस है। अगर इसी चार्ट में हम एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करें तो आप देखोगे कि यह इस ट्रेंड लाइन को यहाँ पर ब्रेक कर दिया है। तो जब इस कैंडल का लो ब्रेक होगा तब हम इसमें सेलिंग का पोजीशन बनाएंगे। हम किस पॉइंट पर सेल करेंगे, हमारा स्टॉप लॉस क्या होगा और हमारा टारगेट क्या होगा, इसकी जानकारी आपको telegram channel पर दे दी जाएगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप ज्वाइन कर सकते हो। इसके बाद जो सेकंड स्टॉक है वह है glenmark. glenmark में वन आवर के चार्ट पर यहाँ पर बना हुआ है बुलिश हरामी पैटर्न। बुलिश हरामी पैटर्न जो डाउन ट्रेंड को अप ट्रेंड में कन्वर्ट करता है। अगर इसी चार्ट में हम एक ट्रायंगल बनाएं तो आप देखोगे कि यह इस ट्रायंगल को कुछ इस तरीके से फॉलो कर रहा है। तो चांस है कि कल यह स्टॉक यहाँ से इस तरीके से बुलिश हो और इसमें हम बाइंग का पोजीशन बनाएंगे। इसके बाद जो थर्ड स्टॉक है वह है bpcl। bpcl में वन आवर के चार्ट पर यहाँ पर बना हुआ है बेरिश हरामी पैटर्न। बेरिश हरामी पैटर्न जो अप ट्रेंड को डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट करता है और इसके साथ साथ में यहाँ पर बना हुआ है डबल टॉप पैटर्न। यह है फर्स्ट टॉप और यह है सेकंड टॉप। तो कल यह स्टॉक बेरिश हो सकता है और इसमें हम सेलिंग का पोजीशन बनाएंगे। इसके बाद जो फोर्थ स्टॉक है वह है havells। इसमें वन आवर के चार्ट पर यहाँ पर बना हुआ है bullish engulfing pattern. Bullish engulfing pattern जो डाउन ट्रेंड को अप ट्रेंड में कन्वर्ट करता है और आप देखोगे तो यहाँ पर कल डब्लू पैटर्न भी बन सकता है। तो कल हम इस स्टॉक को बाय करेंगे। इसके बाद जो फिफ्थ स्टॉक है वह है aartiind। इसमें वन आवर के चार्ट पर यहाँ पर बना हुआ है shooting star pattern. Shooting star pattern जो अप ट्रेंड को डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट करता है। अगर हम मैकडी और आरएसआई से भी कंफर्मेशन लेना चाहें तो आप देखोगे कि दोनों में नेगेटिव डाइवर्जेंस है। मैकडी में भी नेगेटिव डाइवर्जेंस है और आरएसआई में भी नेगेटिव डाइवर्जेंस है। तो कल यह स्टॉक बेरिश हो सकता है और इसमें हम सेलिंग का पोजीशन बनाएंगे। हम किस पॉइंट पर सेल करेंगे, हमारा स्टॉप लॉस क्या होगा और हमारा टारगेट क्या होगा, इसकी जानकारी आपको telegram channel पर दे दी जाएगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप ज्वाइन कर सकते हो।